हमने एक एक्सेल का बहुत ही अच्छा फंक्शन सीखा था ना इफ, लेकिन हर अच्छाई की कोई ना कोई लिमिटेशन तो होती होगी ना। उसी लिमिटेशन से बंधा है हमारा IF Function भी। इसी लिमिटेशन को ठीक करने के लिए हमारे पास ऑप्शन है जिसका नाम है AND function, जिसका नाम है और। एंड और और उस सिचुएशन में इंट्रोड्यूस किया जाता है जब इफ देन एल्स का सिचुएशन आ रहा हो। ये नहीं तो ये सही, ये नहीं तो ये सही। ऐसे ही फंक्शन को जानने के लिए हम आगे वीडियो में मिलते हैं एंड और OR function के साथ आपसे। आज हम लोग सीखते हैं OR function और AND function, दोनों के कॉन्सेप्ट को पहले समझते हैं, फिर उसको एग्जाम्पल के जरिए करके देखेंगे। कॉन्सेप्ट में पहले हम बात करेंगे और की। अगर मैं OR function की बात करूं तो और के केस में क्या होता है वो पहले समझिए। OR function के केस में वो पहले चेक करेगा कि जो कंडीशन आपने सप्लाई किया है वो सही है या गलत है। अगर जो कंडीशन आपने पास किया है, जो आर्गुमेंट आपने पास किया है, अगर वो सही है या गलत, दोनों के एक केस में कोई सिचुएशन एक तो होगा ना, तो उस केस में या तो वो ट्रू वैल्यू या फॉल्स वैल्यू रिटर्न करके लेके आएगा। बट और के केस में पढ़ते थे ना अथवा या, और के केस में क्या होता है, दो में से एक कंडीशन भी सही है तो रिजल्ट क्या आएगा, सही। जैसे कि यहां पे देखिए कॉन्सेप्ट, अगर मैं और के केस में मेरा पहला कंडीशन ट्रू है और दूसरा कंडीशन भी ट्रू है तो रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू। अगर और के केस में मेरा पहला कंडीशन ट्रू है, दूसरा कंडीशन ट्रू है, रिजल्ट ट्रू। पहला कंडीशन ट्रू दूसरा फॉल्स, तब भी रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू। पहला फॉल्स दूसरा ट्रू, तब भी रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू। और पहला फॉल्स और दूसरा फॉल्स, तब जाके फॉल्स। मतलब और के केस में याद रखिएगा, दस कंडीशन सप्लाई किया, कोई एक भी सही तो रिजल्ट आएगा सही, ठीक है, कोई एक भी सही तो रिजल्ट आएगा सही। जब सारे के सारे गलत तो जाके रिजल्ट आएगा फॉल्स। जब सारे के सारे कंडीशन गलत हो उस सिचुएशन में सिर्फ और के केस में, यही सेम केस। अब एंड की बात करते हैं। एंड के केस में जस्ट इसका उल्टा, सारे के सारे कंडीशन ट्रू तो ही रिजल्ट ट्रू, अगर एक भी फॉल्स तो रिजल्ट आएगा फॉल्स। जैसे कि ट्रू और ट्रू तो रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू, और उसके अलावे सारे ही हैं फॉल्स। एक भी कंडीशन फॉल्स तो रिजल्ट आएगा फॉल्स, मतलब सारे के सारे कंडीशन मैच होने चाहिए तो ही रिजल्ट आएगा ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। इसको और अच्छे से एग्जांपल के जरिए समझते हैं। देखिए सबसे पहले और की बात करेंगे। और में मेरे पास ये एक एग्जांपल है जिसमें मुझे कंडीशन क्या चेक कराना है ऊपर, ये ये कंडीशन मुझे चेक कराना है क्या कि भाई अगर कस्टमर का बिल, ये जो कस्टमर है इसका बिल अगर बीस हजार से ज्यादा है या इसका जो डिफरेंट प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू 10 से ज़्यादा है, तो इसको 30% डिस्काउंट देंगे। मतलब दो में से कोई एक कंडीशन अगर इसका मैच हो रहा है तो आपका डिस्काउंट देना फर्ज बनता है। तो मेरा कहना है अगर दो में से एक मैच किया तब भी उसको दोगे, अगर दोनों को दोनों मैच कर गया तो, तो उसका तो वैसे बनता है, ठीक है। और अगर दोनों को दोनों मैच नहीं किया तो ना तो उसने 20,000 से ज़्यादा का सामान लिया, ना उसने और डिफरेंट प्रोडक्ट, प्रोडक्ट जो है वो 10 से ज़्यादा लिया, तो आप उसका डिस्काउंट दोगे नहीं। अब यहाँ पे देखिए इक्वल टू बात करेंगे और मेरे पास कंडीशन एक नहीं है, एक से ज़्यादा है। एक से ज़्यादा के केस में मेरे पास ये रहा, और यदि ये ग्रेटर देन इक्वल टू 20,000 है, ये तो हो गया पहला कंडीशन, लॉजिकल वन कॉमा एक कंडीशन मेरे पास अभी और बचा हुआ है लॉजिकल टू। यहां पे आप बात करेंगे डिफरेंट प्रोडक्ट, उसकी value greater than equal to क्या 10 है? हाँ जी है या नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में देखो ये क्या करेगा और चेक करेगा कि कंडीशन ट्रू है या फॉल्स। तो जहां जहां इसको मैच होगा, जो सिनेरियो मैंने और का समझाया उसके हिसाब से, वहां वहां ट्रू। जैसे यहां पे देखिए फॉल्स आया, क्यों? ना तो कस्टमर का बिल 20,000 से ज़्यादा है, ना उसके डिफरेंट प्रोडक्ट की वैल्यू 10 से ज़्यादा है, तो आपको लगता है कि, अ, ट्रू होना चाहिए वहां पे। तो इस तरीके से ये आपको बताएगा कि कहां कहां कंडीशन। हाँ देखिए यहां पे ट्रू क्यों हुआ, कस्टमर का बिल 20,000 से ज़्यादा है, डिफरेंट प्रोडक्ट की वैल्यू 10 से कम है, कोई बात नहीं, और है ये, अथवा एक तो ट्रू है ना तो ट्रू आएगा, जब दोनों फॉल्स होगा तब फॉल्स आएगा। क्लियर है ये? अब देखिए ये जो ट्रू फॉल्स आपको दिखाया, क्या आपका ये पर्पस सॉल्व कर रहा है? इससे यही चाहते थे आप? आप क्या चाहते थे कि अगर उसका बिल इतना है जो कंडीशन हमने दिया है तो उसको रिजल्ट में क्या दो, उसको 30% डिस्काउंट दो। डिस्काउंट देने वाला काम कहाँ किया इसने, तो सिर्फ चेक करने का काम किया। मतलब और की और एंड की अपनी एक लिमिटेशन है। ये और फंक्शन, ये AND function सिर्फ चेक करा सकता है कि ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है, इसकी हैसियत बस इतनी ही है। इससे आगे का काम अगर करना है तो उसके सहारे जीना होगा हम लोगों को। वापस चलिए, इफ, ये बिना इफ के काम नहीं चलेगा। इफ की मजबूरी है कि वो सिंगल कंडीशन पास कर सकता है, सिंगल लॉजिकल टेस्ट। हमारी यहां मजबूरी है कि हमारे पास एक से ज्यादा फंक्शन है, सॉरी एक से ज्यादा कंडीशन या क्राइटेरिया है, इसलिए हमें और या एंड की जरूरत है। अदरवाइज अब देखिए ये आपको चलाना था इफ के साथ ही। यहां देखिए इसको मैं एक मिनट के लिए हटाता हूं, मैं फिर से लगाना सिखाता हूं। आप सिंपल इफ लगाइए, इक्वल टू इफ, ठीक है, लॉजिकल कंडीशन। तो लॉजिकल कंडीशन मेरे पास एक है या एक से ज्यादा है? एक से ज्यादा है। अगर एक होता तो इफ, इफ के साथ लग जाता, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इफ की मजबूरी है कि वो एक ही चला सकता है, हमारी मजबूरी एक से ज्यादा है, तो यहां पे लगा देंगे हम और, लग गया जी। और वही सेम कहानी, ये अगर ग्रेटर देन इक्वल टू 20,000 है, कॉमा, फिर यही ग्रेटर देन इक्वल टू क्या 10 है, ये हो गया आपका लॉजिकल टेस्ट और के लिए, ये आपका हो गया लॉजिकल टेस्ट। कॉमा लगेगा यहां जाके जहां ब्रैकेट बंद हुआ। तो इफ के नजर में अब देखिए आपने क्या किया, बहुत आराम से इफ को आपने बेवकूफ बनाया है। कैसे बेवकूफ बनाया वो देखिए, आपने पास किया और, और के अंदर तो मल्टीपल कंडीशन आपने पास कर लिया, उसकी अपनी अपनी पावर है और की कि वो एक से ज्यादा फंक्शन को, एक से ज्यादा लॉजिकल टेस्ट वो चला सकता है। आपने बोला इफ को कि भाई साहब आपको किसको चलाना है, और को, और नाम का फंक्शन दो है, तीन है या एक है, फंक्शन तो एक ही है ना साहब, और लेकिन और की अपनी पावर है एक से ज्यादा, देखिए कितना बढ़िया। तो इफ के नजर में और हुआ एक, उसको चलाना आता है इफ को, यही तो काम है उसका। कॉमा यहां पे, और अगर ये कंडीशन ट्रू है तो क्या करो, इसी टोटल बिल का थर्टी परसेंट दे दो, कॉमा, और अगर नहीं है तो कंडीशन इफ ट्रू तो आपने थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे दिया, और अगर नहीं है तो यहां पे दे दो, नहीं तो लिख दो नो डिस्काउंट, हो गया काम। ऐसे देखिए घुमा फिरा के आपने चालाकी क्या की, इफ के नजर में और एक है, आपने एक ही फंक्शन तो पास किया, ठीक है, और और के की अपनी पावर है, मल्टीपल फंक्शन मल्टीपल क्राइटेरिया चलाना, वो चला दिया आपने। देखिए ऐसे ये इस तरीके से आप और फंक्शन चलाए, देख लीजिए हो गया। सेम अप्रोच में सेम अप्रोच होगा, आउटपुट अलग आएगा लेकिन सेम अप्रोच होगा AND function. ये देखिए एक एग्जांपल के जरिए इसको भी कर लेते हैं। यदि क्रेडिट रेटिंग ये वाला छह या छह से ज्यादा हो, साथ के साथ सेल्स अमाउंट पचास हजार से ज्यादा हो, यहां पे साथ के साथ है, मतलब दोनों कंडीशन ट्रू होना चाहिए। अगर ऐसा हो तो आपका जो क्रेडिट कार्ड है उस वो जो है क्रेडिट वो आपका एक्सटेंड होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो यहां पे चलाएंगे अगेन, अकेला नहीं चलेगा, इफ के साथ ही चलेगा। इफ यदि लॉजिकल टेस्ट में कौन, यदि ये credit rating greater than equal to कितना हो जाए सिक्स, ठीक है, आप सिक्स यहां से ना लें, आप यहां से लें, इसको फ्रीज कर दीजिए। इसका बेनिफिट क्या होगा कि बाद में वैल्यू चेंज करते हैं तो आपने स्टैटिक नहीं डायनामिकली ले रखा है। अगर उसकी वैल्यू छह या छह से ज्यादा हो, ये हो गया। अगर ऐसे लगाएंगे तो ये इफ की कहानी हो गई, क्या इफ से काम हो पाएगा, हमारे पास दो कंडीशन है। तो यहां पे आप क्या कीजिए, इफ और इफ के अंदर लगा दीजिए एंड, क्योंकि दोनों के दोनों कंडीशन मैच कराना यहां दोनों के केस में जरूरी है। यहां पास किया आपने इफ और अब आपने पास किया एंड, और एंड को क्या दिया, यदि ये ग्रेटर देन इक्वल टू कितना हो जाए सिक्स, इसको कर दिया फ्रीज, क्योंकि नीचे खींचेंगे तो रिलेटिव रेफरेंस होगा तो मूव कर जाएगा। कॉमा लास्ट ईयर का sales greater than equal to कितना हो जाए फिफ्टी थाउजेंड, फ्रीज कर दिया गया। और ये बात सही हो कॉमा तो क्या कर दो, एक्सटेंड क्रेडिट कॉमा नहीं तो नो क्रेडिट, ब्रैकेट बंद ब्रैकेट बंद। देखिए कितना आसान है। मतलब जब एक से ज्यादा कंडीशन हो तो एंड और और की जरूरत होती है, लेकिन इफ के साथ ही, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। इस तरीके से आप इफ के साथ एंड और और की जरूरत बहुत होगी, आप इसको लगाना सीखें, इसकी प्रैक्टिस करें। आगे के सीरीज में और वीडियोस के साथ आपके साथ मिलते हैं। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो के पसंद आने पे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एडवांस एक्सेल, एसक्यूएल और अदर आईटी रिलेटेड टेक्नोलॉजी सीखने के लिए आप हमारे virtual classroom training session join कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe, thank you.